तो आपको मेरी लास्ट वीडियो अच्छी लगी हो और आपने देखा हो कि सी प्रोग्रामिंग में हमने स्टार्टिंग से लेके अभी तक हम पॉइंटर तक पहुंचे हमने पॉइंटर पे बात की पॉइंटर क्या होता है पॉइंटर बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया जैसे किसी भी वैल्यू अगर अपने दे रहे हैं तो वैरियबल का एड्रेस रखता है वो ठीक है तो उसी को हम पॉइंटर बोलते हैं हम बेसिकली क्या करते हैं अगर हमारे पास एक सेक वैरियबल है तो ओविसी बात है इस ठीक है तो इसी को हम pointer बोलते हैं ठीक है तो आज हम बात करेंगे कि pointer में हम functions का use कैसे कर सकते हैं और function में हम pointer का use कैसे करते हैं basically ठीक है तो मतलब कुछ applications हैं हम different different uses पढ़ेंगे pointer के हम कहां कहां इसका use करते हैं तो आज हम बात करते हैं functions में pointer का use कैसे किया जाता है तो functions क्या होते हैं basically I hope आपको आपने मेरी last videos देखी हो और हमने जब function पर बात की तो आपको वो चीज clear हुई हो तो basically functions जैसे कि मैं आपको explain कर देती हूँ functions basically जैसे कि हमें sum करना है बट हमें हम बार बर हम sum perform कराना है एक ही program में हमें कई बार sum करना है तो हम नहीं चाहते कि हम अलग-अलग variable के तो हम वो चीज बार-बार repeat करें वो पूरा-पूरी steps को हम बार-बार लिखें तो उसके लिए हम क्या करते हैं एक sum का हमने functions अलग बना लिया और सिर्फ main function के अंदर हमने सिर्फ उस sum function को call करा जितनी बार हमें sum कराना है उतनी बार हमने उस function को call कर लिया तो हमारे पस directly जब भी हम call करेंगे तो हम वो function को access कर पाएंगे हमें वो पूरा जो code है sum के लिए वो हमें बार-बार नहीं लिखना पड़ेगा तो basically इसलिए हम function का use करते हैं ठीक है तो जैसे कि मैंने इसमें बताया यह हमने यह आप अभी यहां से दिखिए main function हमने open किया generally जो हम programming में करते हैं integer variable a,b लिया हमने अब हमने एक function बनाया है उसमें हमने a और b एक value pass की है तो यह होता हमने function को call किया कौन से function को जो हमने उपर define किया है sorry यहां declare किया है और यहां पर हमने define किया है ठीक है तो यह हमने यह function बनाया है यहां पर जो भी हम यहां पर sum के लिए बना सकते हैं multiplication के लिए swapping के लिए कोई भी different operation जो हमें perform कराना है उसके लिए उसकी coding हम यहां लिख देते हैं और हम function में उसको call करते हैं अगर मैं इदर दो बार लिखती fun a,b तो यह एक बार addition मतलब sum का अगर होता तो एक बार addition करके देता फिर plus दूसरी बार जब नीचे आता तो दूसरी बार भी करके देता तो basically यह होता है function जिसमें हम एक function बना लेते हैं और main function में हम उसे जितनी बार call करते हैं वो उतनी बार इस function को access कर पाता है तो आज हम देखेंगे कि हम function में pointer का use कैसे करते हैं और क्यों करते हैं ठीक है तो basically यहाँ पर मैंने क्या क्या है एक program बनाया है swapping का generally हम swapping में अगर हमें program बनाना हो तो आप इतना देखिए पहले हम main function बनाते हैं integer a, भी हमने variable लिए clear screen printf enter the number scanf enter कराई value person d, person d, address of a address of b ठीक है इसके बाद हम क्या करते हैं swap function लगा अभी हमेंने function का use किया generally यह function नहीं होता तो उसकी जगा मानलो यहां मैं एक और variable को t ले लेती और हम क्या करते हैं या फिर मानलो c ले लेती मैंने एक program बनाया भी है तीन variable का use करके हम swapping कैसे करते हैं तो c is equal to हो जाता a a is equal to b and b is equal to c इस तरह से मैं swapping कर देती तो इस से क्या होती a की value b में और b की value a में चली जाती बट मुझे यहां पर यह नहीं करना मैं function बना रही हूं swapping का तो मैंने यहां पर एक swap function बना लिया है यह मैंने call किया है function को बट function बनाया कहां है यहां पर कैसे बनाया है यह मैंने function void swap यह हमने function मनाया इसमें integer मैंने यह star x और star y क्यों लिखा है generally मैं x और y भी लिख सकती थी तो उससे क्या होता जब भी यह main function open हुआ तो यहाँ पर मुझे दो variable मिले a और b ठीक है अगर मैं यहाँ पर star x और star y की जगा simply x और y लिखती तो यहाँ यह swap function open होता और मुझे x और y मिलते जिसमें value ज़रूर a और b की होती बट वो सिर्फ value ही होती मैं x और y में जो नहीं value आती उसको मैं a और b में transfer नहीं कर पाती इसलिए मैंने दूसरे यह variable बनाने से better मैंने क्या किया address of star x और star y लिया star x और star y क्या है generally a का address है अपन लिखते हैं न generally a का address x and b का y जब भी मैंने आपको बताया किसी भी variable के आगे star लगा हो तो वो उसका address हो जाता है जैसी कि generally अगर मेरा यह मानलो x होता तो sorry a होता और मुझे इसका address करना है तो मैं star x लिख सकती थी तो उसी तरह मैंने यहाँ पर भी यही किया है यहाँ पर मैंने star x और star y लिए है जो कि star x और star y क्या है a और b का address रख रहे हैं अब मैं क्या करूंगी इस address में इसकी value तो मैंने इसका address यह access कर लिया जब मैं इसके value में changes करूंगी तो वो automatically किस में change होगा a और b में change होगा तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया एक variable t ले लिया for swapping के लिए t is equal to address of x address of x मतलब की address of x मतलब in short में a की ही बात कर रही हूँ तो उस a में जो value है वो t में चली गई फिर x में address of x जो भी है जो address होगा इसका यहाँ पर कुछ न कुछ address होगा तो उस address में मैं किसकी value डाल रही हूँ इस वाले address की value डाल रही हूँ ठीक है उसके बाद sorry इस वाले address की नहीं इस वाले address पर जो value है वो मैं इसमें डाल रही हूँ ठीक है उसी तरह फिर इस address पर जो value है वो मैंने जो t में transfer करी है वो value मैं इसमें डाल रही हूँ generally मैं कर ये address में change रही हूँ बट वो address office सी बात है address किसका है a और b का है इसलिए मैंने यहाँ पर star x और star y लिया था a और b को access करने के लिए अगर मैं यहाँ simple x लिय थी तो वो दूसरे variable हो जाते उससे a और b पर कोई effect नहीं पड़ता बट मैं चाहती हूँ यहाँ पर मैं जो change करूँ वो a और b मैं भी change हूँ ठीक है तो यह मैंने swapping का यह तो आपको बदा ही है यह method इसके बाद इसको close कर दिया अब क्या किया मैंने यहाँ पर जब मैं swap function को call किया मैंने तो यह कहां गया यह गया अब a और b की जगह इसने access किया और जो यह value आई है वो a और b क्या यह तो इसने जो भी value होंगी वो यह return कर दी ठीक है अब यह जब वापस आई value जो आई तो अपने print करा दिया a person d b person d a और b क्योंकि generally यह star x और star y generally क्या हो गए a और b हो गए तो जैसे यह change हुए a और b की values भी change होगी forget ch and program end तो यह हुआ एक swapping का program जिसमें मैंने pointer का use किया है क्यों किया है यह भी मैं आपको explain कर चुके हूँ अगर कोई problem होती है कोई भी doubt होता है किसी भी step में यह आपको कुछ भी confusion होता है तो you can ask me on comment section वीडियो पसंद आया हो तो please like करना मत भोले और अपना feedback जरूर दीजिए thank you so much bye bye